हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GSS education में। साथियों, आज हम कक्षा बारहवीं यूपी बोर्ड हिंदी किताब से हिन्दी काव्य जो है उसका पहला पाठ पवन दूतिका, जिसके रचयिता हैं अयोध्यासिंह उपाध्याय (हरिऔध) जी, इस पाठ को लेकर उपस्थित हुए हैं। इस पाठ में जो 26 पद्यांश हैं उन पद्यांशों को क्रमशः हम 4 या 5 पद्यांशों को एक एक वीडियो में क्लियर करने का प्रयास करेंगे। तो आइए बिना समय गंवाए शुरू करते हैं। हम देखते हैं हमारा पहला पद्यांश। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे पहला पद्यांश संकेत मैंने यहाँ पे दे रखा है, बैठी खिन्ना, है ना, पहला है आपका। और बाकी मैं जब समझाऊंगा तो पूरे पद्यांशों को पंक्तियों के रूप में मैं आपके स्क्रीन पे दे दूंगा या आप अपने पुस्तक के माध्यम से देखने का प्रयास करेंगे। आइए समझते हैं संदर्भ। संदर्भ क्या है? <clears throat> संदर्भ है प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी में संकलित अयोध्यासिंह उपाध्याय द्वारा रचित काव्य प्रिय प्रवास के पवन दूतिका शीर्षक से उद्धृत है। साथियों, हम एक चीज़ आपको बता दें, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ब्लैक मार्कर से मैंने लिखा है, तो ये किताब का नाम, पाठ का नाम, शीर्षक का नाम और रचयिता का नाम है। और आप जब अपने पुस्तिका में लिखेंगे, उत्तर पुस्तिका में या परीक्षा में, तो आप भी इस तरह से लिखने का प्रयास करेंगे। इसको मैंने इन्वर्टेड कामा में दे रखा है। इससे क्या होता है कि जब आप इस तरीके से अलग कलर से, कलर मतलब जैसे आप नीले पेन का यूज करते हैं तो काले पेन का यूज करेंगे, तो इससे क्या होगा कि आपके लिखावट में बोल्डनेस आएगा और इससे आपके एग्जामिनर पे प्रभाव बनता है। तो ये चीज़ें आपने देखा। और आपको एक चीज़ और मैं बता दूँ, जैसे यहाँ पे मैंने उद्धृत लिखा है तो आप यहाँ पे अवतरित लिख सकते हैं, लिया गया लिख सकते हैं, इन सब शब्दों को आप प्रयोग कर सकते हैं। तो ये रहा संदर्भ। संदर्भ के बाद हम देख रहे हैं प्रसंग। प्रसंग क्या है? इस वाले पंक्तियों में जो राधा जी हैं, अब इसमें है क्या पवन दूत का, शॉर्ट टाइम में मैं आपको बता देता हूँ कि जब कृष्ण से वियोग हुआ है राधा जी का, तो उस समय वो अपने घर में बैठी हैं और हवा जो है पवन, पवन को वो अपना संदेशवाहक बनाना चाह रही हैं। संदेशवाहक बना करके अपने संदेश को कृष्ण के पास भेजने का काम करती हैं। तो उस समय का वर्णन है यहाँ पे। प्रस्तुत पद्यांश में राधा जी द्वारा पवन को फटकार लगाने का वर्णन किया गया है। मतलब वो अपने घर में बैठी हैं और पवन उसमें एंट्री करता है, तो उसमें वो दुखी हैं, तो वो पवन को फटकार लगा रही हैं। इस अवस्था का यहाँ पे वर्णन किया गया है। ये है हमारा प्रसंग, संदर्भ प्रसंग। व्याख्या मैं आपको समझाऊंगा। अब देखिए काव्य सौंदर्य, यानी इस काव्य के अंदर कौन सी सुंदरता है, किस प्रकार की सुंदरता है। तो यहाँ दो तरह की सुंदरता आपको देखने को मिलती है, एक है भाव पक्ष में और दूसरा है कला पक्ष में।
तो भाव पक्ष की सुंदरता क्या है? भाव पक्ष की एक सुंदरता आप इसमें रस जो पाएंगे, रस क्या है? वियोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार है। और दूसरा जो सुंदरता है वो है राधा जी की मनोदशा का चित्रण, यानी राधा जी का जो कृष्ण के विरह के बाद जो मनोदशा बना है उसका यहाँ पर चित्रण किया गया है। तो ये भाव पक्ष है। और कला पक्ष में क्या है? कला पक्ष में आप भाषा देख रहे हैं, खड़ी बोली है, शैली प्रबंधन है, गुण यहाँ पे प्रसाद लिखा हुआ है, छंद मदाक्रांता है, अलंकार अनुप्रास और मानवीकरण अलंकार है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, रस, छंद, अलंकार, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने वीडियो बना रखा है, तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे हिंदी व्याकरण का प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ पे आपको इन सब सारे चीज़ों को पढ़ने को मिलेगा। बारी बारी से मैं वहाँ पे आपको समझाता जाऊँगा, क्लियर करता जाऊँगा। अब चलिए शुरू करते हैं समय गंवाए बिना। जो पहला हमारा पद्यांश है, आइए देखते हैं। आ, मैं आपको स्क्रीन पे देता हूँ और आपके पास पुस्तक है तो पुस्तक से देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, बैठी खिन्ना यक दिवस में, यक दिवस वे गेह में थी अकेली, आके आंसू दृग युगल में थे धरा को भिगोते, आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को ले, प्रातः वाली प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। तो यहाँ पे कवि कह रहे हैं कि एक दिन राधा जी कृष्ण के वियोग में दुखी होकर के, दुखी मन से अपने घर में एक दिन, अब देखिए यहाँ पे यक मन एक है, दिवस मन दिन, गेह मने अकेली, इन शब्दों के अर्थों को आप नोट करते जाएंगे। और निचले पंक्ति में है आंसू, जानी रहे आप अश्रु, दृग, दृग माने दोनों, सॉरी दृग माने नेत्र, युगल माने दोनों, धरा माने पृथ्वी। तो कह रहे हैं कवि कि एक दिन राधा जी कृष्ण वियोग में, कृष्ण के वियोग के कारण अपने घर में अकेले दुखी मन से बैठी हुई थी। खिन्ना माने दुखी मन से, और उनके दोनों नेत्रों से अश्रु जो है बह करके पृथ्वी पर गिर रहे थे या पृथ्वी को भिगो रहे थे। फिर निचले वाली दो पंक्तियां देखते हैं। आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंध को ले, प्रातः वाली सुपवन इसी काल वातायनों से। पुष्प सदगंध आप समझ रहे हैं, पुष्प की सुंदर खुशबू, सुपवन मने सुंदर पवन, काल मने समय, वातायनो मने खिड़की या झरोखा जो घरों में लगा होता है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कवि कि इसी समय प्रातः वाली जो सुंदर पवन थी वो सुगंधित पवन इसी सदन में धीरे से प्रवेश करती है। किस समय? जिस समय राधा जी अकेले अपने घर में दुखी मन से बैठी हुई है, उसी समय सुंदर सुबह वाली सुंदर पवन सदगंध लेकर के इस घर में प्रवेश करती है। तो ये रहा हमारा पहले पद्यांश का अर्थ। अब हम देखते हैं अपना दूसरा पद।
अब यहाँ दूसरे पद्यांश का जो संकेत है वो है संतापों को विपुल बढ़ता देख दुखिता हो, लास्ट में क्रूरता से। संदर्भ वही रहेगा, प्रसंग भी इसमें वही है पूर्ववत, और काव्य का सौंदर्य जो है यानी भाव पक्ष और कला पक्ष वो भी दोनों इस पद्यांश में सेम है। तो आइए हम शुरू करते हैं इसकी व्याख्या। जब वो पवन कमरे में प्रवेश करता है तो कवि आगे क्या कर रहे हैं, संताप, संताप माने दुख, विपुल माने अधिक। जब पवन वो कमरे में प्रवेश करता है, सुबह वाली सुंदर सुगंधित पवन, उस समय क्या होता है, जो दुखिता है, दुखिता मतलब राधा जी, दुखिता मतलब राधा जी, उनका दुख क्या होता है और बढ़ जाता है। और जब उनका दुख बढ़ जाता है तो वो क्या कहती हैं, धीरे बोली सदुख, सदुख माने दुख के साथ, उससे श्रीमती राधिका यो, यानी जब वो पवन कमरे में प्रवेश करती है तो राधा जी का दुख और बढ़ जाता है, जो कृष्ण के वियोग का दुख है वो और बढ़ जाता है, और राधा जी दुख के साथ धीरे से उस पवन से इस प्रकार बोलती हैं। क्या बोलती हैं, नीचे वाले पंक्तियों में कवि कह रहे हैं, प्यारी प्रातः पवन इतना क्यों मुझे सताती, क्या तू भी है कलुषित हुई काल की क्रूरता से। कलुषित माने कलुषित होना, काल माने समय, समय की क्रूरता से। तो कह रहे हैं कवि कह रहे हैं कि राधा जी उस पवन से कह रही हैं, कब, जबकि वो कमरे में प्रवेश करती है तो राधा जी का दुख और बढ़ जाता है। तो राधा जी उस पवन से दुखी मन से क्या कह रही हैं कि हे पवन, क्या तू भी मुझे सताएगी, मतलब तुम्हें भी काल ने यानी समय ने, समय ने कठोर बना दिया है, निर्दयी बना दिया है, निर्मम बना दिया है। कहने का आशय यह है कि कृष्ण जी तो निर्मम होकर के राधा जी को त्याग करके चले ही गए और राधा जी उनके वियोग में दुखी हैं, और यहाँ पे जब पवन कमरे में प्रवेश कर रहा है तो उनके दुख के समय में पवन की जो सुंदर सुगंधित अवस्था है वो राधा जी के दुख को और बढ़ा रहा है, उद्वेलित कर रहा है। तो राधा जी उस पवन को डांटते हुए, फटकारते हुए ये बात कह रही हैं गुस्से में, दुखी मन से कि हे प्यारी पवन, क्या अब तू भी मुझे सताएगी और तू जो है इस समय के कठोरता से कलुषित हो गई है, यानी तुम भी निर्दयी बन गई हो। ये बात जो है दूसरे वाले पंक्तियों में यानी दूसरे पद्यांश में राधा जी पवन को फटकार लगाते हुए कह रही हैं। अब हम देखते हैं अपना तीसरा पद्यांश। साथियों देखते हैं अपना जो तीसरा पद्यांश है, इसमें मेरे प्यारे नव जलद से यह संकेत है, संदर्भ वही पूर्ववत है। प्रसंग क्या है, प्रसंग यहाँ पे हम देखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश में राधा जी द्वारा पवन को दूत बनाकर श्री कृष्ण के पास संदेश भेजे जाने का वर्णन है। यानी इन पंक्तियों में राधा जी जो है पवन को अपना दूत बना रही हैं और उससे संदेशा भिजवा रही हैं श्री कृष्ण के पास। तो ये हमारा प्रसंग। काव्य संदर्भ में भाव पक्ष में रस वही रहेगा, वियोग श्रृंगार। और दूसरा भाव पक्ष आप लिख सकते हैं कि यहाँ पे राधा जी के विरह व्याकुलता को दर्शाया गया है। व्याकुलता को दर्शा करके पवन के माध्यम से श्री कृष्ण के पास संदेश भेजने का वर्णन किया गया है। दूसरा भाव पक्ष आप देख सकते हैं। कला पक्ष में अलंकार को मैंने यहाँ पे दे रखा है। अलंकार आपका उपमा अलंकार और अनुप्रास अलंकार है। बाकी आपका जो भाषा, शैली, गुण ये रहेगा वो अब पूरे वीडियो में यानी पूरे पंक्तियों के दौरान वही चलेगा। भाषा भी आपका वही रहेगा, शैली भी रहेगा, गुण आपका प्रसाद, ये सब लगभग वही चलेगा। तो यहाँ पे मैंने उसको नहीं लिखा है, केवल अलंकार लिखा है, तो अलंकार बदलता रहेगा इसलिए मैं लिखता जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं तीसरा। क्या कह रही हैं राधा जी? हाँ, राधा जी जो है पवन को अपना दूत बनाकर उसे संदेश भिजवा रही हैं। किसके पास? कृष्ण के पास। और वो कह रही हैं कि हे पवन, तुम मेरे प्यारे, प्यारे का मतलब कृष्ण, प्रियतम, मेरे प्रियतम नव जलद से, नव यानी नया, जलद मने बादल, से कंज मने कमल, नेत्र वाले, नव जलद से शोभायमान कमल के समान नेत्र वाले। राधा जी पवन से कह रही हैं कि हे पवन, तुम यहाँ से जाओ और मेरे जो नए जलद यानी बादल से शोभायमान कमल के नेत्रों वाले, कमल से नेत्रों वाले प्रियतम हैं, अर्थात श्री कृष्ण है, जो कि जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा। जो कि यहाँ से जब गए, यहाँ का मतलब जो ब्रज का मधुबन है, मधुबन से जब गए हैं मथुरा को, तब से वो लौट कर नहीं आए और न ही कोई संदेशा भेजा। क्या हुआ आगे? आगे वाले पंक्तियों में करिए, मैं रो रो के प्रिय विरह से बावली हो रही हूँ। मैं अपने प्रियतम के विरह से, यानी मैं श्री कृष्ण के, या पवन से कह रही है कि तुम जाके उनसे कह देना कि मैं आपके विरह में रो रो के पागल हो रही हूँ, बावली हो रही हूँ। यह व्यथा जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तुम सुना देना। हे पवन, मेरी यह व्यथा जो है, मेरी यह अवस्था है, जो दुख भरी अवस्था है, इस अवस्था को जाके तुम मेरे श्याम सुंदर से या उनसे जाकर के कह देना। तो ये रहा हमारे तीसरे पद्यांश का भाव। अब हम देखते हैं चौथा पद। चौथे वाले पद्यांश में क्या है संकेत? ज्यों ही मेरा भवन तज तू अल्प आगे बढ़ेगी। संदर्भ वही, प्रसंग वही, नहीं प्रसंग में यहाँ बदलाव है। यहाँ पे क्या है प्रसंग? प्रस्तुत पद्यांश में राधा जी पवन को उसके मार्ग में आने वाली बाधाओं से सचेत रहने का है। मतलब उन्होंने कहा कि जब तुम शाम के यहाँ जाओगी तो तुम्हारे मार्ग में अनेक प्राकृतिक बाधाएं, प्राकृतिक सौंदर्य रूपी बाधाएं आएंगी, वो तुम्हें रोकने का प्रयास करेंगी, तो तुम उसे सचेत रहना। तो ये है प्रसंग में। काव्य सौंदर्य में क्या है, वहीं वियोग श्रृंगार है। कला पक्ष में ये भाव पक्ष में और ये कला पक्ष में अलंकार, यहाँ पे मानवीकरण अलंकार देखने को मिलेगा। बाकी जो मैंने कहा आपका जो छंद है मंदाक्रांता ही रहेगा, भाषा और शैली वही चलेगा, गुण प्रसाद ही रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं हम व्याख्या की तरफ।
क्या कह रहे हैं कवि? कह रहे हैं कि राधा जी उस पवन को सचेत करते हुए कहती है कि ज्यों ही मेरा भवन तज, भवन माने घर, तज माने त्याग कर, अल्प माने थोड़ा, तू आगे बढ़ेगी। जैसे ही तुम मेरे भवन को छोड़कर थोड़ा आगे बढ़ोगी तो रास्ते में तुम्हें मनोहारी और सुखद शोभा वाली, यहाँ पे लिखा है ना शोभा वाली सुखद कितनी मंजु कुंजे मिलेंगी। मन, शोभा वाली माने सुंदर, मनोहारी, सुखद माने सुख देने वाली, मंजू माने सुंदर, कुंज माने लताएं। तो कह रही कि जैसे ही तुम मेरे भवन को छोड़कर थोड़ा आगे बढ़ोगी वैसे ही तुम्हें मनोहारी और सुख देने वाली सुंदर लताएं मिलेंगी। और वहीं पे कह रही निचले वाली पंक्ति में, प्यारी छाया मृदुल स्वर से मोह लेंगी तुझे, यानी वो जो लताएं हैं, बाग बगीचे हैं, उसकी जो प्यारी छाया होगी और उस बगीचे में जो पक्षियों का सुंदर कलरव होगी, मृदुल ध्वनि होगी, मृदुल स्वर होगा, वो तुम्हें मोह लेंगी यानी आकर्षित करेंगी। तब क्या करोगी? तो भी मेरा दुख लख वहां जा न विश्राम लेना। तो तुम मेरे दुख को याद करके, लख मने देख करके, याद करके तुम वहां पे विश्राम मत करने लगना, यानी तुम्हें आगे बढ़ना है, वहां पे आकर्षित होकर रुकना नहीं है। ये रहा हमारे चौथे पद्यांश का भाव। अब अगले वीडियो में हम अगले चार पद्यांशों का भाव लेकर के आएंगे, तब तक आप इसे पढ़ते रहें।